Jee Mains में गलती हो गई फॉर्म फिल करते समय तो फिर शायद आपको बाद में मौका नहीं मिलेगा सुधार करने का। अगर आपकी कुछ भी गलती हुई हो, नाम में, फादर्स नेम में, मदर्स नेम में, एड्रेस में, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी सर्टिफिकेट नंबर, आपकी स्कूल, आपकी पासिंग मार्कशीट, परसेंटेज, कुछ भी, अगर कुछ भी मीन सैलरी आपकी फादर्स की, मदर्स की, कुछ भी अगर आपके फ़ोटो अपडेट में गलत हुई हो या फिर आपकी सिग्नेचर में गलत गलत हुई हो, तो आप कुछ भी जो अगर आपकी डिटेल्स में जो है वो अगर गड़बड़ी हुई है तो आप अभी करेक्शन कर सकते हो। अगर अभी नहीं कर पाए तो बाद में आप लाखों रुपए दे के भी नहीं कर पा पाओगे। ओके, तो अभी ही मौका है आपके पास, प्लीज़ करेक्शन कर लेना। और JEE Mains में अगर आपकी गलती हुई है तो अभी ही आपके पास टाइम है, और इस वीडियो को एकदम अंत तक देखें तभी आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल पाएगा, वरना आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ छोड़ दोगे। ओके, तो देखिए ये जो है official website है, यहाँ पे आपको जाना है पहली बात। और ये मैं कहाँ से कह रहा हूँ, इसका सोर्स क्या है वो पहले मैं बता देता हूँ कि देखिए ये जो है वो पब्लिक नोटिस आई थी अराउंड फोर्टीन, फोर्टीन फिफ्टीन के आसपास। ओके, तो उसमें लिखा गया हुआ था कि जो है वो आप सभी की JEE Mains की जो शेड्यूल थी उसके रिगार्डिंग यहाँ पे देखिए सिक्सटीन्थ को आई थी ये नोटिस। ओके, सिक्सटीन्थ को ही नोटिस आई थी। अगर आपने इस नोटिस को पढ़ा है तो ठीक है, नहीं पढ़ा है तब भी कोई बात नहीं। देखिए इसमें लिखा गया हुआ था कि एक इंपॉर्टेंट नोटिस दी गई थी कि जो M Madan Mohan Malviya institute university of technology जो है वो एक नया ऐड हुआ है। ओके, जो जी एफ टी आई है, और इसकी जो है वो अब भी एडमिशन जो है वो बी JEE Mains के थ्रू होगी। ओके, उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा गया हुआ था, देखिए यहाँ पे ये लिखा गया हुआ था कि सबमिशन जो ऑनलाइन फॉर्म होगा वो तेईस तक होगा। उसके बाद लास्ट डेट जो है फी पेमेंट का चौबीस तक कर सकते हैं। और करेक्शन, ओके करेक्शन, करेक्शन का मेन यहाँ पे पॉइंट है, यहाँ पे देख लें आप, correction in the application form. Okay, correction in the application form कब से हो रहा है, सत्ताईस एक से लेकर तीस तक हो रहा है। मीन्स चार दिन का टाइम मिला है आपको, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस और तीस, चार दिन है आपके पास। जो कुछ भी अगर एक बार जाके आप ज़रूर लेकिन अपना Login करके सब कुछ देख लें कि कुछ गलत तो नहीं हुआ है आपके Application Form में। ओके, और आपको क्या कैसे करना है वो भी मैं बता देता हूँ। और देखिए आपको पहले तो official website पे जाना है, J E mains dot N T A dot N I C dot in, ये official website आ चुकी है। और इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करते करते नीचे जाना है और यहाँ पे अप्लाई फॉर JEE Mains का जो ऑप्शन है उसी पे आपको क्लिक करना है। ओके, यहाँ अप्लाई फॉर JEE Mains पे जाना है और इसी पे क्लिक करना है। उसके बाद जो पोर्टल ओपन होगा उस पर आपको यहाँ नीचे आना है और ये रजिस्ट्रेशन का आ रहा है। ओके, ए, नहीं ये रजिस्ट्रेशन नहीं है, ये आपको Application Form, इसमें अपना Application Form डालना है। जो आपके पास कंफर्मेशन पेज होगा उसमें भी होगा, पासवर्ड जो आपने बनाया था वो, सिक्योरिटी पिन आपको डालना है, सिक्योरिटी पिन यानी कि जो कैप्चा यहाँ पे दिया गया हुआ है, साइन इन करके, और फिर वहाँ पे करेक्शन JEE Mains का अभी आपके पास ऑप्शन आएगा, फिर उसे आप सभी को एडिट कर लेना है। तो ये जो है वो फुल स्टेप्स रहेगा आप सभी के करेक्शन करने का। और फिर भी अगर आपकी कोई परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं, मैं उसका आपका समाधान देने की हर संभव प्रयास करूंगा। सो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि यहाँ आपको टिप्स ट्रिक्स के अलावा भी आपको JEE Mains के काउंसलिंग तक बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स यहाँ पे मिलने वाली है और मैं आपको स्ट्रैटेजी भी शेयर करने वाला हूँ। So please subscribe to the channel, और अगर कोई डाउट आती है आपको then you can ask in the comment box. So thanks for watching the video, have an awesome day.